Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं Nifty bank Nifty for 12 January 2024। कल फ्राइडे है, वीक का लास्ट डे है एंड आज सीपीआई डेटा अपडेट हुआ है एंड मार्केट में जो बिग प्लेयर की पोजीशंस हैं यानी FII की पोजीशंस हैं वो अलग कहानी कह रही है और सीपीआई, सीपीआई डेटा अलग वे में निकल के आया है। देखना यह है कि मार्केट किस वे में रिएक्ट करता है। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number की मैंने, सो प्लीज़ ज्वाइन कर लें। स्टार्ट करते हैं with CPI data. CPI data की बात करें तो देखो आ, आज सात बजे करीब ये अपडेट हुआ है एंड यहाँ पर अगर देखें तो 3.2% फोरकास्ट था। लास्ट जो आया था दिसंबर का CPI data that is 3.1%, उससे बढ़कर यहाँ पर निकल के आ रहा है 3.4%, यानी जो एक्सपेक्टेशन थी उससे भी राइज किया। इसकी वजह से आपने देखा होगा यूएस मार्केट थोड़ा गिव अप कर रहे हैं, थोड़ा सेलिंग प्रेशर वहाँ देखने को मिल रहा है। बट, uh, डाउस किस तरह रिएक्ट करते हैं डाउ जोन्स वो देखना होगा, ठीक है, क्योंकि अभी ओपन नहीं हुआ तो वो किस तरह इस डेटा को लेके चलते हैं। यहाँ पर थोड़ा सेलिंग प्रेशर तो होना है, है ना, चाहे आज हो या कल हो, क्योंकि ये एक्सपेक्टेशन से हायर साइड निकल कर आया है ना, तो ये नेगेटिव न्यूज़ है मार्केट के लिए। बात कर लेते हैं इसके बाद एफआईएस डेटा की। एफआईएस डेटा की बात करूं तो देखो आज भी इन्होंने काफ़ी बड़ी ऑप्शन सेलिंग कर रखी है। बाकी अगर कैश मार्केट की बात करें थोड़ी सी सेलिंग है, डीआईएस की कुछ थोड़ी सी बाइंग है। कैश मार्केट की बात करूं तो कैश मार्केट में 76,000 की ऑप्शन सेलिंग है। That mean कि मार्केट को ये साइडवे टू बुलिश देख रहे हैं, है ना, यानी बुलिश टू साइडवे। अगर इन्हें मार्केट में बेयरिश इनको लेके चलना होता तो ये क्या करके चलते, ये मार्केट में बाइंग करके चलते हैं, है ना, बाइंग करते हैं पुट को और काफ़ी नीचे तक लेके चलते हैं। तो जो भी डेटा बिल्ड हो रहा है ऑप्शन में उसमें हम पुट बाइंग या पुट सेलिंग के रेस्पेक्ट में ही देखें। अगर सेल कर रहे हैं तो भी पुट सेलिंग, मतलब इन्हें लग रहा है कि मार्केट नीचे जाएगा, सॉरी ऊपर जाएगा, और अगर बाय कर रहे हैं तो पुट बाइंग, इनको लग रहा है मार्केट काफ़ी नीचे जाएगा। ये कब कितना परसेंट लेके चलते हैं हम, 80% इस वे में ये रिएक्ट करते हैं एक्चुअली, है ना। तो अब कल को क्या है, कल एक तो सीपीआई डेटा का आपको रिएक्शन देखने को मिलेगा, साथ में इन्फोसिस, टीसीएस इन दोनों का भी रिजल्ट का रिएक्शन देखने को मिलेगा। रिजल्ट की बात करूं तो इन्फोसिस के रिजल्ट आने के बाद जो इन्फोसिस एडीआर है, है ना, जो यूएस में ट्रेड होता है वो पॉजिटिव है, वो एज सच फॉल नहीं हुआ जैसा पिछली बार हुआ था, 7% 8% फॉल हो रहा था, वो इस बार नहीं देखने को मिला। इस बार आपको यूएस मार्केट में जो इन्फोसिस एडीआर है वो पॉजिटिव ही देखने को मिल रहा है ना अभी तक रिजल्ट आने के बाद।
तो ये एक शो कर रहा है कि हाँ मार्केट में अब इतनी ज़्यादा पैनिक सेलिंग तो नहीं है। बट हाँ साथ में यहाँ पर मिड कैप में हो सकता है कि पैनिक सेलिंग हो। क्यों? क्योंकि 2000 करोड़ की इन्होंने ऑप्शन बाइंग कर रखी है। और मिड कैप में ऑप्शन बाइंग मतलब कि यहाँ पर ये एक बड़ा मूवमेंट अपवर्ड या डाउनवर्ड करा सकते हैं। और यहाँ पर इन्होंने बाइंग कर रखी तो हम थोड़े से बायस रहेंगे डाउनवर्ड डायरेक्शन में। बट हाँ हम लेवल टू लेवल ही ट्रेड करेंगे। आज का हाई एंड लो मार्क करके अगर वो आ, आपका टूटता है तभी ट्रेड लेंगे। अब मिड कैप Nifty की बात करूँ तो यहाँ पर अगर मैं ऑप्शन बायर हूँ तो मैं ज़्यादा कंफर्टेबल रहूँगा अगर मैं बायर हूँ तो, है ना। और अगर मैं ऑप्शन सेलर हूँ तो मैं Nifty या Bank-nifty में ज़्यादा कंफर्टेबल रहूँगा। क्यों? क्योंकि डेटा बिग प्लेयर का उस हिसाब से बिल्ड है। बट हाँ फिर भी मैं ऑप्शन स्ट्रेटजी यूज़ करूँगा सो that जो भी रिएक्शंस हो उनमें मैं हेज में रहूँ, है ना, मैं अपने रिस्क को फिक्स करके चलूँ। विक्स की बात करूँ तो विक्स 1.5% डाउन हुआ है, so that is also sign कि हाँ पॉजिटिव टू साइडवे मूवमेंट के साइन है ये भी। विक्स अगर बढ़ता तो थोड़ा पैनिक रहता कि हाँ मार्केट में डाउनवर्ड मूवमेंट हो सकता है। बट हाँ सब कुछ डिपेंड इस पर ज़रूर करेगा कि डाउस किस तरह रिएक्ट करता है। तो आपको ये ज़रूर देखना होगा कि डाउस जब क्लोज होता है तो वो कहाँ पर क्लोज होता है। Nifty की बात करें, क्योंकि इन्फोसिस का रिजल्ट था, सीपीआई डेटा था एंड टीसीएस का रिजल्ट था, तो यहाँ पर इन Nifty सेंसेक्स इनमें उसको लेकर ज़्यादा मूवमेंट नहीं हुआ है। रिएक्शंस होगी क्योंकि ये उसके बाद मार्केट आवर्स क्लोज होने के बाद आए तो रिएक्शंस कल होगी जो भी होनी है, है ना। नेक्स्ट यहाँ पर अगर मैं डेटा की बात करूँ तो क्योंकि ऑप्शन बड़ी सेलिंग है तो यहाँ पर थोड़ा सा हम साइडवे टू बुलिश डेटा है। चार्ट की बात कर लेते हैं, चार्ट क्यों इंपॉर्टेंट है। देखो ये लेवल है, इसके ऊपर जाता है मार्केट तो काफ़ी अच्छा मूवमेंट ये मार्केट ऊपर की साइड दे सकता है। अभी लेवल टू लेवल की बात करें, यहाँ अगर इक्कीस छः सौ नब्बे का लेवल देखें तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। पहले भी आया था रेजिस्टेंस, पहले भी आया था रेजिस्टेंस, और बीच में जब ऊपर था तो काफ़ी अच्छा सपोर्ट फेस किया था। तो अगर इक्कीस छः सौ नब्बे ब्रेक करता है तो आपको, आज ब्रेक किया था बट उसी कैंडल में नीचे आ गया, तो आपको इक्कीस आठ सौ तक के लेवल और इक्कीस नौ सौ बीस तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर अगर मैं एसएल की बात करूँ, है ना, क्योंकि आज एक्सपायरी हो चुकी है, कल आप नेक्स्ट एक्सपायरी में ट्रेड करेंगे, तो यहाँ पर अगर मैं एसएल की बात करूँ तो एसएल आपका इक्कीस छः सौ चालीस का रहेगा। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं, सो इक्कीस पाँच सौ अस्सी अगर टूटता है नीचे तो चार सौ नब्बे तक के लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं, और इसके बाद तीन सौ छप्पन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। कई बार मैं बोल चुका, तीन चार बार यहाँ पर सपोर्ट ले चुका, बट हाँ इस बार आएगा तो तोड़ देगा। क्यों? क्योंकि रिजल्ट भी आ चुके हैं, सीपीआई डेटा भी आ चुका, तो अब अगर जो भी रिएक्शंस होंगी वो थोड़ी लेवल्स को ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करने के रेस्पेक्ट में हो सकती हैं, है ना। तो अब अगर आएगा तो तोड़ सकता है, बट हाँ लेवल अगर ये टूटेगा तब इस लेवल के लिए हम होंगे और ये लेवल टूटेगा तब इस लेवल को माइंड में लेके चलेंगे। यहाँ अगर हो मार्केट और मैं ये ले, लेवल लेके चलूँ तो मैं गलत हूँ, है ना। मेरे को ये लेवल टूटने के बाद अगर मैं ये सोचूं इस लेवल तक और फिर ये लेवल टूटने के बाद इस लेवल तक, सिमिलर वे में ऊपर अगर जब तक 690 नहीं टूटता मैं ज़्यादा बुलिश नहीं रहूँगा। 690 टूटेगा तो मैं 800 के लिए और फिर 800 टूटने के बाद मैं 920 के लिए जाऊँगा। तो इसमें मैं आपको प्लान करना है, ज़बरदस्ती की ट्रेड नहीं करनी, उनसे बच के चलना है। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं Nifty बैंक की, तो Nifty बैंक में जब तक 570 नहीं टूटता है, सैंतालीस पाँच सौ सत्तर टूटेगा, यहाँ पर सर्वाइव करता है थोड़ी देर भी, तो आपको सैंतालीस आठ सौ तीस और अड़तालीस चौरासी तक के लेवल इजीली देखने को मिलेंगे। बट सबसे पहले क्या है, 570 को टूटना, अगर टूटता है तो ठीक है, नहीं तो ये ब्रेकआउट आपको नेक्स्ट वीक देखने को मिलेगा। नेक्स्ट वीक क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि एच डी एफ सी का रिजल्ट आ जाएगा, आई सी आई सी आई का रिजल्ट आ जाएगा, तो उसके बाद मार्केट के पास एक बिहेव करने के लिए क्लियर मूवमेंट के लिए डायरेक्शन होंगे, है ना। रिजल्ट पॉजिटिव है, नेगेटिव है, या मार्केट की देखो रिजल्ट पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होता, मार्केट की एक्सपेक्टेशन क्या थी उसको ओवरकम कर रहा है नहीं कर रहा वो इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो रिजल्ट नेगेटिव भी है, मार्केट उससे भी नेगेटिव एक्सपेक्ट करके बैठा था, तो फिर क्या होगा, बुलिश मूवमेंट होगा। मार्केट का रिजल्ट काफ़ी पॉजिटिव है बट एक्सपेक्टेशन उससे भी हायर साइड थी, तो फिर क्या होगा, बियरिश मूवमेंट होगा। तो एक्सपेक्टेशन क्या थी मार्केट को और रिजल्ट क्या है, उन दोनों का कॉम्बिनेशन लेकर आपको एनालाइज करना होगा, ठीक है। नीचे की बात कर लेते हैं, सैंतालीस तीन सौ अस्सी अगर टूटता है नीचे तो फिर आपको सैंतालीस एक सौ पचपन और छियालीस आठ सौ अस्सी तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। अभी भी स्ट्रक्चर की बात करूँ तो वही higher low, sorry lower high, then lower high, then lower low. अब इसके नीचे जाएगा तो आपको यही लेवल यहाँ पर ही बाउंस होता हुआ दिखेगा, क्योंकि अब लास्ट लो जिस हिसाब से ये लास्ट लो को तोड़ रहा है उस हिसाब से अगर ये लो टूटा तो नेक्स्ट लेवल यही है, है ना। तो इसको समझ के चलना। एंड अगर इसने ये तोड़ दिया तो फिर आपको ये और ये टूटने के बाद तो काफ़ी अच्छा बुलिश मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। So that's about bank Nifty. Option chain की बात कर लेते हैं, इक्कीस छः सौ पचास के अराउंड मार्केट ने क्लोजिंग दी है। एंड यहाँ पर अगर मैं देखूँ नेक्स्ट एटीन जैन की एक्सपायरी के लिए, तो एटीन जैन की एक्सपायरी यहाँ पर देखो, एटीन जैन की एक्सपायरी के लिए तो यहाँ पर रेजिस्टेंस इक्कीस सात सौ पर रेजिस्टेंस है। देन सपोर्ट की बात करूँ तो सपोर्ट आपका इक्कीस छः सौ और इक्कीस पाँच सौ पर है, फिर इक्कीस चार सौ, यानी सौ सौ पॉइंट पे सपोर्ट है। बट हाँ, as compare to resistance support थोड़े से वीक है, क्योंकि 600 पर सपोर्ट आपका 22 लाख का है और 700 पर रेजिस्टेंस आपका 36 लाख का है, जिसमें से 21 लाख आज ऐड हुए हैं, ठीक है। यहाँ टोटल सपोर्ट जितना है उतना आज यहाँ ऐड हुआ है, जबकि एग्जैक्टली बीच में बंद हुआ है मार्केट। तो थोड़ा सा ये है कि सपोर्ट आपके वीक है, बट हाँ डेटा अब निकल के आया है, उसके हिसाब से अगर देखा जाएगा तो यहाँ पर आपको एक अच्छी खासी बिल्डअप होता हुआ कल देखने को मिलेगा, इस साइड या इस साइड, ठीक है। तो जिस साइड भी बिल्डअप होगा मतलब वो स्ट्रॉन्ग हो रहा है, मतलब उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट हो सकता है, ठीक है। अब कॉल कहाँ बाय कर सकते हैं, 500 पर हमारा कॉल बनता है, 700 पर पुट और 800 पर पुट बनता है, ठीक है। यहाँ अगर मैं और कॉल 600 पर क्या कॉल बनता है, कल के लिए अवॉइड करना है ना, क्यों, क्योंकि सीपीआई डेटा नेगेटिव है, तो थोड़ा मूवमेंट हो जाने देना, उसके बाद ही हम कॉल साइड सोचेंगे। इसके बाद अगर कॉल हमें मिलेगा तो 350 पर हम एक कॉल अटेम्प्ट और कर सकते हैं। दोनों जगह यानी सॉरी चारों जगह आपका एसएल जो रहेगा, कॉल साइड हो या पुट साइड हो, 50 पॉइंट का रहेगा और टारगेट 100 पॉइंट के रहेंगे, ठीक है। सो, ये तो है Nifty की। Bank-nifty की बात कर लेते हैं। Bank-nifty में क्या चल रहा है, तो 17 जैन को इसकी एक्सपायरी है एंड 17 जैन के लिए 47,450 है ना, अराउंड यहाँ क्लोज हुआ है। 500 के राउंड ही ये दिन भर मूवमेंट दिया है इसने, 500 से 50 पॉइंट ऊपर, 50 पॉइंट नीचे, ठीक है। तो ज़्यादा बड़े मूवमेंट तो आज हुए नहीं। यहाँ पर अगर मैं देखूँ 47,500 पर स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है 23 लाख, और अगर सपोर्ट देखें तो देखो यहाँ यानी 500 पॉइंट नीचे भी 23 लाख का नहीं है, 15 लाख का है। यहाँ 12 लाख आज ऐड हुए हैं, यहाँ इतनी दूर भी 4 लाख या 5 लाख ही ऐड हुए हैं। तो थोड़ा सा माहौल तो बियरिश है, है ना। अब बियरिश कब है, जब ये लेवल टूटेंगे। अगर नहीं टूटे तो फिर दिक्कतें आपको देखने को मिलेगी, और 500 के ऊपर सर्वाइव कर गया तो फिर बुलिश मूवमेंट होगा। तो बिग प्लेयर का डेटा अगर साथ में ऐड कर दें तो बिग प्लेयर का डेटा क्या था, ये बुलिश टू साइड वे है। अब बुलिश टू साइड वे का मतलब ये भी हो सकता है कि इन्होंने अपनी पोजीशंस इस वे में तो बनाई है, बट हाँ अगर गैप डाउन होता है तो ये ऊपर लेकर आएंगे, यहाँ अपने पोजीशंस एग्जिट करेंगे और वापस गिरा देंगे। तो बुलिश टू अगर काफ़ी नेगेटिविटी है मार्केट में तो ये क्या करेंगे, गैप डाउन ओपन करा के एक ही कैंडल में ऊपर लेकर आएंगे और फिर हो सकता है अपनी पोजीशन से एग्जिट कर लें। तो थोड़ा इन चीज़ों का भी ध्यान रखना, क्योंकि बड़ा प्लेयर वैसे तो हेज करके ही चलता है और अगर उसको कोई भी दिक्कत आती है तो वो संभाल लेता है ना, उसकी पोजीशन उस वे में बिल्डअप होती हैं, कहीं बाय कर रखा है कहीं सेल कर रखा है, तो वो चीज़ें होती हैं। Bank-nifty में बाय कर रखा है, Nifty में सेल कर दिया, मिड कैप Nifty में बाय कर लिया, तो अगर नीचे भी गिरे फ्यूचर में सेल कर दिया, तो ये सारी चीज़ें उसकी चलती रहती हैं ना। तो वहाँ पर आपको लेके चलना है। बट हाँ, ऑप्शन सेलिंग जो बड़ी क्वांटिटी थी उसके हिसाब से क्या बन के आ रहा है कि market sideway to bullish रहेगा। That mean कि हो सकता है मार्केट यहीं फंसे या 500 के ऊपर जाके थोड़ी देर सर्वाइव करके ऊपर मूवमेंट दे दे आपको, है ना। तो बट जो लेवल आपको चार्ट में दिखाएं वो लेवल टू लेवल ही हमें ट्रेड करना है, उसके अलावा हमें ट्रेड नहीं करना, चाहे मार्केट बियरिश हो या बुलिश हो। यहाँ पर पुट कहाँ अटेम्प्ट कर सकते हैं, तो पुट अटेम्प्ट के लिए 48,000 पर पुट अटेम्प्ट बनेगा और 120 पॉइंट का आपका एसएल रहेगा और 240 पॉइंट के आपके टारगेट रहेंगे। एक तो यहाँ पुट बनेगा, सेकंड पुट कहाँ बनेगा, सेकंड पुट बनेगा आपका 800 पर, 800 पर भी पुट बनेगा और यहाँ पर आपके वही 120 पॉइंट के एसएल एंड टू हंड्रेड फोर्टी पॉइंट का टारगेट रहेगा। कॉल कहाँ अटेम्प्ट कर सकते हैं, तो कॉल के लिए एक तो लेवल हो गया forty seven thousand two hundred और दूसरा लेवल हो गया forty six thousand nine fifty, ठीक है। तो यहाँ पर हंड्रेड पॉइंट का एसएल रहेंगे हमारे और थ्री हंड्रेड पॉइंट के टारगेट रहेंगे ना। अगर बाउंस करता है तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बाउंस हो सकता है ना। सो आपको ये लेवल याद रखना है forty seven thousand two hundred and forty six thousand nine fifty, दोनों लेवल हैं आपके हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट के एसएल और टू हंड्रेड या two fifty to three hundred point के आपके टारगेट रहेंगे। आई होप यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी। क्लियर हैं तो please like and comment so that channel can grow. So please thank you.